Dear students, Grobner basis के टॉपिक के अंदर हम मोनोमियल ऑर्डरिंग को डिस्कस कर रहे हैं। इससे पहले जो दो वीडियोस थी उसके अंदर हमने मोनोमियल ऑर्डरिंग को डिफाइन किया कि वो कौन-कौन सी कंडीशंस हैं जो एक ऑर्डरिंग जो हम मोनोमियल्स के ऊपर डिफाइन करें उनको सेटिस्फाई करना चाहिए। एक का था कि वो that should be total ordering, किसी भी दो मोनोमियल्स को हम कंपेयर कर सकें। Second one was that is compatible with respect to multiplication, and third was कि थर्ड के लिए हमने दो इक्विवेलेंट कंडीशंस देखी थी कि या तो वेल ऑर्डरिंग हो, उसका भी वही मतलब है, और अगर वन जो है वो लीस्ट एलिमेंट है उसका भी वो मतलब है। तो इन तीन कंडीशन को जो सेटिस्फाई करेगा, ठीक है, तो आपके पास वो एक मोनोमियल ऑर्डरिंग बन जाएगी। दो फिक्स और उसके बाद एक, दोनों में से कोई एक, ठीक है, तीन कंडीशंस। अब इसके बाद जो वीडियो है या ये वीडियो है, इसके अंदर जो है हम आ, तीन डिफरेंट किस्म की मोनोमियल ऑर्डरिंग, ठीक है, और ये तीनों मोनोमियल ऑर्डरिंग जो है ये कंडीशंस को सेटिस्फाई करेंगी, इन तीनों कंडीशंस को। आ, मैं इनका प्रूफ नहीं कर रहा, प्रूफ किस चीज़ का कि ये तीन कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है। मैं इनकी डेफिनेशंस करूंगा, डेफिनेशंस करने के बाद मैं इसकी एग्जांपल्स करूंगा, ठीक है, और प्रूफ आप खुद से देखोगे कि ये तीन की तीन जो मोनोमियल ऑर्डरिंग है वन बाई वन वीडियो में हम देखेंगे कि वो सेटिस्फाई कर रही हैं इन तीन कंडीशंस को, ठीक है। अभी हम इसको डिफाइन करते हैं और इसकी कुछ एग्जांपल्स को देखते हैं। सबसे पहले जो है that is lexicographical ordering, ठीक है, इसको हम डिफाइन करने जा रहे हैं। Lexicographical ordering, it is defined as follows. We define the uh, lexicographical ordering on t की power n with x1 is greater than x2, so on is greater than xn as follows. For alpha and beta, alpha is equal to alpha 1 से लेकर अल्फा n तक and beta is equal to beta 1 से लेकर बीटा n तक, ठीक है। Tn पे डिफाइन कर रहे हैं या वो n की पावर n पे डिफाइन कर रहे हैं, हमने देखा था कि दोनों को हम एक दूसरे के साथ रिलेट कर सकते हैं, ठीक है। तो वही डिफाइन this x की power alpha is less than x की power beta if the first coordinate alpha i and beta i in alpha and beta from the left which are different satisfies this alpha i is less than beta i, ठीक है। कॉम्प्लिकेटेड लग रही है? नहीं, कॉम्प्लिकेटेड बिल्कुल नहीं है ये। इसमें यह है कि आपके पास जो x की पावर्स आप ले रहे हो वो अल्फा और बीटा की फॉर्म में, x की पावर अल्फा, एक मोनोमियल की पावर अल्फा है, दूसरे मोनोमियल की पावर जो है बीटा है। और हम देखेंगे कि इसके लेफ्ट साइड से अगर जो पहला एलिमेंट जो कि बराबर नहीं है वो सेटिस्फाई कर रहा है alpha i is less than beta i, तो ये कंडीशन जो है ये x alpha x beta से छोटा हो जाएगा। यानी कि जस्ट लेफ्ट साइड से हमने फर्स्ट एलिमेंट को देखना है, वो ये कंडीशन सेटिस्फाई करना चाहिए। अगर फर्स्ट लेफ्ट साइड पे फर्स्ट एलिमेंट छोटा है तो वो एलिमेंट छोटा हो जाएगा, अगर फर्स्ट लेफ्ट साइड पे फर्स्ट एलिमेंट जो है वो बड़ा है जो दूसरे से कंपेयर करने से, तो वो आपके पास जो है वो एलिमेंट दूसरा बड़ा हो जाएगा, ठीक है। यानी कि उसके बाद चाहे वो जितनी मर्जी टर्म छोटी बड़ी हो उससे हमें कोई गर्ज नहीं, हम सिर्फ फर्स्ट एंट्री जो कि लेफ्ट साइड से एक दूसरे के बराबर नहीं है उसको हम देखेंगे। ठीक है, इसको हम थोड़ा सा एग्जांपल से देखते हैं, एग्जांपल से देखें तो ये चीज़ आपको क्लियर हो जाएगी। ठीक है, तो इसकी हम एग्जांपल करते हैं। अब इसकी लेक्सिकोग्राफिकल ऑर्डरिंग की जो भी हमने इसने इसकी डेफिनेशन लिखी थी। ठीक है, एग्जाम्पल करने से पहले आपको याद होगा कि हमने ऑर्डरिंग के लिए लेस देन इक्वल टू की नोटेशन यूज की थी। ठीक है, आप लेस देन इक्वल टू की नोटेशन भी यूज कर सकते हैं, आप लेस देन की नोटेशन भी यूज कर सकते हैं, लेकिन यूजुअली जो है जब हम किसी ऑर्डरिंग को डिफाइन कर लेते हैं उसकी एक पर्टिकुलर नोटेशन होती है। ठीक है, जैसे ये लेक्सिकोग्राफिकल ऑर्डरिंग है तो इसको हम बेसिकली लिखेंगे less than with respect to L lex. ठीक है, कि ऑर्डरिंग और उसके सबस्क्रिप्ट में हम लेक्स को लिख देंगे तो आपके पास ये जो है इसकी नोटेशन बन जाएगी लेक्सिकोग्राफिकल ऑर्डरिंग की। ठीक है, सो अब एग्जाम्पल में हम लेते हैं K of X Y and Z। ठीक है, और दो मोनोमियल लेते हैं, एक लेते हैं एक्स वाई क्यूब जेड की पावर फाइव और दूसरा है एक्स स्क्वेयर वाई और जेड। ठीक है, अब ये दो मोनोमियल्स हैं इन थ्री वेरिएबल्स। अगर मैं इसके क्रॉसपॉन्डिंग वही एन की पावर थ्री के दो एलिमेंट देखूं, अल्फा बीटा जो हमने लिखा था आपके पास था, इसमें बन जाएगा ये वन थ्री एंड फाइव और इसके साथ बन जाएगा ये टू वन एंड वन। ठीक है, अब अगर उस डेफिनेशन को देखें अब आपको आसान लगेगी कि लेफ्ट साइड से अगर हम देखेंगे फर्स्ट एलिमेंट, लेफ्ट साइड से आपके पास फर्स्ट एलिमेंट जो है ये एक यहाँ पे वन पड़ा हुआ है, यहाँ पे टू पड़ा हुआ है। ठीक है, आ, मैं ये बोल रहा था कि जो नॉन इक्वल है वो अभी इसको देखते हैं वो किस केस में बनेगा, लेकिन इस केस में इस लेफ्ट साइड पे ये थ्री टू जो है वो बेसिकली बड़ा है वन से लेफ्ट साइड से, तो ये पूरे का पूरा एलिमेंट जो है with respect to this lex ये इससे एक्स स्क्वेयर वाई जेड जो है ये X Y cube Z five से बड़ा हो जाएगा। हमने सिर्फ फर्स्ट एलिमेंट को देखना है। ये लेक्सिकोग्राफिकल ऑर्डरिंग हमने पहले भी एक लेक्चर में थोड़ा सा इसको डिस्कस किया था। ये बेसिकली वही है कि जो हम जो डिक्शनरीज में वर्ड्स के साथ होता है कि फर्स्ट वर्ड अगर ए वाले पहले देखेंगे, फिर बी वाले देखेंगे, फिर सी वाले देखेंगे एंड सो ऑन। ठीक है, अच्छा अब इसमें एक चीज़ इंपॉर्टेंट है कि इस ऑर्डरिंग के अंदर हमने एक चीज़ जो सपोज की है या सबसे पहले जब हम ऑर्डरिंग में स्टार्ट करते हैं वो ये है कि इन बिटवीन द जो वेरिएबल्स हैं वो हम कौन सा ऑर्डर ले रहे हैं। ठीक है, यानी कि इसमें हमने सपोज ये किया हुआ है कि फर्स्ट एंट्री जो होगी वो एक्स की होगी, दूसरी वाई की होगी, तीसरी जेड की होगी, क्योंकि हमने एक्स को फर्स्ट प्रेफरेंस दी है, वाई को सेकंड प्रेफरेंस दी है और जेड को थर्ड प्रेफरेंस दी है। ठीक है, अगर इसी को मैं थोड़ा सा फिर रिपीट करता हूँ इसी इन्हीं दो मोनोमियल्स को। फॉर एग्जाम्पल मैं y greater than x greater than z लेता हूँ। ठीक है, तो इसका मतलब ये होगा कि अब मेरे पास जो टुपल बनेगा इसका, इस दो मोनोमियल का, वो बेसिकली ये नहीं होगा जो अभी मैंने वन थ्री फाइव लिखा है। अब मैं पहला एलिमेंट जो है वो बेसिकली y का लिखूंगा, यानी कि थ्री देन उसके बाद जो है वो वन एक्स का, और उसके बाद जेड यानी कि फाइव, और इसी तरह दूसरे केस में भी ये बन जाएगा वन और उसके बाद ये आपके पास टू एंड फाइव, ठीक है, सॉरी वन, ये आपके पास उसका दूसरा वन है, ठीक है। अब इसके बाद ये कि three one five one two five, अब लेफ्ट से अगर देखा जाए तो ये थ्री बड़ा है वन से, यानी कि लेफ्ट से जो फर्स्ट नॉन जीरो एंट्री इसकी और फर्स्ट ये आपके पास जो एंट्री बन रही है उसमें थ्री बड़ा है, तो बेसिकली अब ये एलिमेंट जो है ये इससे बड़ा हो जाएगा with respect to this lexicographical ordering, depending on कि हमने वेरिएबल के दरमियान में कौन सी ऑर्डरिंग रखी है। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि जो वेरिएबल के दरमियान में ऑर्डरिंग है वो हमें ये बता रही होती है कि हमने टुपल में कौन सा वेरिएबल कहाँ पर रखना है, ठीक है। दैट मीन्स कि अगर मैं इसकी ऑर्डरिंग इनिशियल ऑर्डरिंग चेंज कर दूंगा तो आपके पास वो डिपेंड करेगा कि वो मोनोमियल अब उससे बड़ा हो रहा है या वो उससे छोटा हो रहा है, वो सारे का सारा डिपेंड कर रहा था आपकी इनिशियल ऑर्डरिंग पे, ठीक है। लेकिन हम यूजुअली जो इन जनरल ले रहे होते हैं के ऑफ एक्स वन से लेकर एक्स एन तक, जो हम जनरल लेते हैं हम यूजुअली हम यही लेते हैं कि एक्स वन जो है वो बड़ा है एक्स टू से, दैट इज बड़ा है एक्स थ्री से, सो ऑन इज बड़ा है एक्स एन के, और with respect to this lexicographical ordering. तो अगर तो ये कहीं मेंशन नहीं है तो फिर तो हम यही ऑर्डरिंग लेंगे कि x one is greater than x two is greater than x three या x is greater than y is greater than z, और अगर कहीं ये मेंशन होगा तो हम उसके मुताबिक चलेंगे, ठीक है। तो ये तो जस्ट मोनोमियल्स के दरमियान में मैंने आपको एक एग्जाम्पल बताई है। सो सेकंड एक और एग्जाम्पल देखते हैं। इस एग्जाम्पल के अंदर let's say again we take this polynomial ring in three variables, और हम देखते हैं कि डिग्री टू के डिग्री टू के जितने भी मोनोमियल्स हैं उनके दरमियान क्या ऑर्डर बनता है, ठीक है। अब डिग्री टू के मोनोमियल्स इन थ्री वेरिएबल्स वो कौन कौन से होंगे? एक तो आपके पास आ जाएगा x square, then you have x y, then you have y square, then you have this y z, और then you have this z square, then you have this x z. तो इस तरह ये इसके जो आपके पास डिग्री टू के थ्री के अंदर आपके पास ये थ्री वेरिएबल्स के अंदर सिक्स मोनोमियल्स हैं, ठीक है। जस्ट टू हैव मतलब आपके पास वो इसकी जो क्रॉसपॉन्डिंग जो एलिमेंट्स हैं इन, इन एन की पावर एन की पावर थ्री के अंदर वो बनेंगे two zero zero, then x y के against one one zero, y square के against zero two zero, then y z के against zero one one, and then उसके बाद जेड स्क्वायर के अगेंस्ट जीरो जीरो टू और एक्स जेड के अगेंस्ट वन जीरो वन, ठीक है। अब इसको इन ऑर्डर में रखना है। ऑर्डर में कैसे लिखना है कि सबसे बड़ा एलिमेंट पहले, ठीक है, डिसेंडिंग ऑर्डर में हम इसको लिखेंगे। तो अब सबसे बड़ा एलिमेंट मीन्स के लेफ्ट साइड से जो सबसे बड़ा एलिमेंट होगा वही आपका इसमें सबसे बड़ा एलिमेंट होगा। तो लेफ्ट साइड पे आपके पास ये टू सबसे बड़ा है, सबसे पहले ये टू जीरो जीरो आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट एलिमेंट इसके बाद जो नेक्स्ट, इससे वेरी नेक्स्ट एलिमेंट है जो इसके बाद आएगा जिससे ये बड़ा है, that will becomes, अब टू वाला तो और कोई नहीं है जो फर्स्ट जगह पे टू हो, फिर हम देखेंगे वन वाला, ठीक है, और वन वाले के साथ आपके पास वन वाला एक ये एलिमेंट है और दूसरा आपके पास वन वाला ये एलिमेंट है। अब वो जो मैंने डेफिनेशन में बोला था कि जी फर्स्ट एलिमेंट जो के इक्वल नहीं है उस लेफ्ट साइड से, वो अब इसमें ये वन और ये वन ये आपस में इक्वल है और लेफ्ट साइड से फर्स्ट एलिमेंट जो not equal है वो सेकंड वाला है, यहाँ पे वन पड़ा हुआ है और यहाँ पे जो है वो जीरो पड़ा हुआ है। इट मीन्स कि ये वन वाला एलिमेंट बड़ा होगा तो ये इसके बाद वेरी नेक्स्ट एलिमेंट ये बन जाएगा वन वन जीरो, और उसके बाद आपके पास नेक्स्ट एलिमेंट जो आपने वन वाला ही रहेगा और आपके पास ये वन जीरो वन, ठीक है जी। तो तीन एलिमेंट्स को हमने ऑर्डर कर दिया। उसके बाद फर्स्ट पोजीशन की प्रेफरेंस खत्म हो गई। अब हम सेकंड पोजीशन पे देखते हैं। सेकंड पोजीशन में सबसे बड़ा एलिमेंट कौन सा होगा, वो यहाँ पे नजर आ रहा है जिसके साथ आपके पास यहाँ पे टू पड़ा हुआ है, तो इससे वेरी नेक्स्ट एलिमेंट जो आपके पास है that is zero two zero. अब सेकंड पोजीशन पे भी टू वाला एलिमेंट, अब इसके बाद कोई नहीं है, वन वाला देखते हैं। वन वाला एक सेकंड पोजीशन पे आपके पास ये एक एलिमेंट ये पड़ा हुआ है और इस एलिमेंट को हम ऑलरेडी देख चुके हैं जिसकी फर्स्ट एंट्री जीरो है, ठीक है। So that is greater than this zero one one, और उसके बाद हम वही जो लास्ट आपके पांच एलिमेंट लिख दिए हैं, जो लास्ट एलिमेंट है that is greater than lex of zero zero two, ठीक है। तो अल्टीमेटली आपके पास जो लेक्सिकोग्राफिकल ऑर्डरिंग में टू डिग्री के monomial in three variable, polynomial in three variables वो बन जाएंगे x square is greater than with respect to lex, ठीक है, is greater than x y is greater than with respect to lex, that is uh, xz is greater than with respect to lex, uh, uh, ये आपके पास बन जाएगा uh, y square and that is greater than with respect to lex yz and this is greater than with respect to lex as z square, ठीक है। तो आपके पास ये आपने सिक्स एलिमेंट्स को जो है वो ऑर्डर में कर दी है। uh, इन आपके पास डिग्री टू के यही यही सिक्स एलिमेंट्स थे। अब इसमें एक चीज़ वो भी देख लें कि ये टोटल ऑर्डरिंग था। टोटल ऑर्डरिंग में हमने छः के छः को आपस में कंपेयर कर लिया, कौन किससे बड़ा है, ये टोटल ऑर्डरिंग वाली कंडीशन इसमें सेटिस्फाई कर रहा है। Compatible with respect to multiplication भी होगी इस एग्जांपल के अंदर भी और जनरल केस में भी। और दूसरा आपने देखा कि इसमें वन लीस्ट एलिमेंट, या हमें इस पूरे सेट का एक लीस्ट एलिमेंट मिल गया जो कि जेड स्क्वायर है, ठीक है, दिस ऑलवेज होल्ड, ठीक है। तो ये वो कंडीशंस थी जो कि लेक्सिकोग्राफिकल ऑर्डरिंग में ये सेटिस्फाई कर रहा था, ठीक है। लास्ट इसमें मैं एक और एग्जांपल देना चाह रहा हूँ ताकि इसको लेक्सिकोग्राफिकल ऑर्डरिंग को बिल्कुल हम कंप्लीट कर दें। And that very small example is कि इन केस अगर आपके पास टू वेरिएबल्स हैं, let's say x one and x two की बात कर लेते हैं एक्स वाई की जगह पे, तो इस केस में आप लिख सकते हो with respect to lexicographical ordering कि वन is और मोर ओवर आप क्या कर रहे हो, आपने ये अज्यूम किया है कि एक्स वन जो है वो बड़ा है एक्स टू से, ये इंपॉर्टेंट है। तो आपके पास ये बन जाएगा, इसमें जो आपके पास ऑर्डरिंग बन जाएगी that is of the form x two is less than x two square is less than x two cube is less than, this process continue, x two की पावर पहले आ जाएंगी, फिर उसके बाद एक्स वन की पावर आ जाएगी one is less than x two times x one is less than x two square x one less than, और ये प्रोसेस कंटिन्यू करेगा। यानी कि ये आप यूं समझ लें कि मैं k of x one x two के अंदर जितने भी मोनोमियल्स पड़े हुए हैं सबकी ऑर्डरिंग कर रहा हूँ with with respect to lexicographical ordering as well as considering x one is greater than x two. सबसे छोटा एलिमेंट ऑफ कोर्स वन है, वन सबसे छोटा है, उसके बाद एक्स टू, उसके बाद एक्स टू की सारी पावर्स, फिर एक्स वन और एक्स वन के साथ एक्स टू की सारी पावर्स, फिर एक्स वन का स्क्वायर उसके साथ एक्स टू की सारी पावर्स, ठीक है। और ये प्रोसेस चलता रहेगा और इन द एंड जो आपके पास लास्ट में वो आप एक्स टू स्क्वायर करोगे, एक्स टू के साथ सारी पावर्स ले लोगे एक्स वन की, and that process will continue, और इन द एंड आपके पास ये सारी की सारी इसकी ऑर्डरिंग हो गई है कि इसके अंदर टू वेरिएबल्स के अंदर सारे मोनोमियल्स की, ठीक है। यानी कि एक्स टू की पावर्स पहले, फिर एक्स वन के साथ एक्स टू की पावर सा, सारी, फिर एक्स वन स्क्वायर के साथ एक्स टू की पावर सारी, फिर एक्स वन क्यूब के साथ एक्स टू की सारी पावर्स एंड सो ऑन। तो इस तरह इसकी ऑर्डरिंग जो है वो कंप्लीट होगी।